नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे emirates d20 का मैच नंबर 22 जो खेला जाएगा sharjah vs ajm की टीमों के बीच में। और इस मैच का वेन्यू रहेगा Dubai international cricket stadium Dubai में। यह मुकाबला आज शाम छह बजे स्टार्ट होगा। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ओवरऑल आपको एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ एक्स्ट्रा एडवांटेज है वो इस वेन्यू पे पेसर गेंदबाजों को मिलती है। और इस स्कोर की बात की जाए तो 145 के अराउंड आप अपना और स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों इस वेन्यू की एक्सपर्टों द्वारा प्रोवाइड जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट रहेगी और इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम फाइनल सजेशन रहेगा आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हो। टेलीग्राम चैनल दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे, वो सब कुछ मिलेगा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा गाइस, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी शारजा की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। तो शारजा की टीम ने इस सीजन सात मैचेस खेले जिसमें से अपने पांच मैच वॉन करके वे केवल दो मैचेस है वो लॉस करके आ रही है। और शारजा की टीम की तरफ से लगातार आपको उस्मान खान वो ओपन करवा के देने, लास्ट मुकाबले में तेईस बनाए, एक ओवर की बॉल डाली, विकेट नहीं मिला। सेकंड लास्ट मुकाबले में छब्बीस रन की इनिंग खेली। उससे पहले भी उस्मान खान की फॉर्म है वो इस सीजन काफी लाजवाब रही है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग में उस्मान खान को आप वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। खालिद साहब भी आपको लगातार ओपन करवा के दे रहे हैं, फॉर्म काफी लाजवाब चली, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। मोहम्मद नदीम लास्ट मुकाबले में सत्रह बनाए प्लस चार ओवर की बॉल डाली, दो विकेट निकाले। सेकंड लास्ट मुकाबले में तैंतीस बनाए प्लस चार ओवर की बॉल डालते हुए दो विकेट निकाल के दिए। मोहम्मद नदीम की भी फॉर्म काफी लाजवाब चली है, बैट और बॉल दोनों से आपको अच्छा करवा के दे रहे हैं। एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस इस मुकाबले में आपके लिए रहेगी, तो जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। फयाज अहमद को ओनली जीएल ट्राई करके चलो दोस्तों, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकती हो। इस सीजन इनकी फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं चली है। यासिन कलीम की फॉर्म अच्छी चली है, लास्ट के तीन मैचेस में देखो उनचालीस, पांच और छियालीस रन की इनिंग खेली। उससे पहले हालांकि स्टार्टिंग के मैचेस में फॉर्म इतनी अच्छी नहीं रही थी, लेकिन यासिर कलीम इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हो। जैनुल्ला जैनी को आप सीधा सीधा ड्रॉप करके चलो दोस्तों। अजाम, अज, अजमल गुल है, इनको भी आप, अजाम गुल को भी आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो, क्योंकि दोस्तों दोनों प्लेयरों का बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहता है, फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं चली तो दोनों को सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकती हो। आदिल मलिक की बात की जाए तो दोस्तों लास्ट मुकाबले में बारह बनाए, तीन ओवर की बॉल डालते हुए दो विकेट। सेकंड लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाल के दिए। उससे पहले चार मैचेस में एक एक विकेट निकाल के दिए। आप मलिक आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके स्मॉल लीग में वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। हजरत ने लास्ट मुकाबले में कमबैक किया, पंद्रह रन बैटिंग के साथ किए, चार ओवर की बाउंड्री डाली, विकेट नहीं मिला। सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेट लेस रहे, लेकिन स्टार्टिंग के मैचेस में देखो तो तीन दो एक विकेट निकाल के आ रहे, कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। तो स्मॉल लीग और जीएल दोनों में इंपॉर्टेंट रहने वाले, जरूर से ट्राई करके चलना। करनाल जाहिद लास्ट मुकाबले में विकेट लेस रहे, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक और थर्ड लास्ट मुकाबले में एक, लेकिन स्टार्टिंग के फर्स्ट मुकाबले में पांच और थर्ड लास्ट मुकाबले में इन्होंने चार विकेट निकाल के दिए। करनाल जाहिद है कभी भी आपको गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकते हो। तो जीएल में ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए रहेगी। जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। हर्ष देसाई ने लास्ट मुकाबले में एक और सेकंड लास्ट मुकाबले में भी एक विकेट निकाल के दिया। कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं। ऑरेंज पिक रहने वाली है। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में कवर करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों शारजा की टीम की तरफ से बेंचेज में मुझे लगता नहीं है कोई भी अपडेट आएगी, और कोई भी अपडेट आती है तो वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो केवल 500 लाइक का, सॉरी गाइस 200 लाइक का टारगेट है। मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना है। अब बात करेंगे दोस्तों क्या रहेगी AJM की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो इस टीम ने भी इस सीजन सात मैचेस खेले, केवल अपना एक मैच है वो वोन करके, वहीं बाकी के सभी छह मैचेस है वो लॉस करके आ रही है। वजीद खान है ओपन करवाने के लिए आते हैं, लास्ट मुकाबले में ग्यारह बनाए, चार ओवर की बॉल डाली एक विकेट। सेकंड लास्ट मुकाबले में छियालीस बनाए प्लस चार ओवर की बॉल डाली एक विकेट। वजीद खान इंपॉर्टेंट रहेंगे, ओपन प्लस आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे। तो स्मॉल लीग के कॉम्बिनेशन में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में आप वजीद खान को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। मोहम्मद अजमल लास्ट मुकाबले में इकतीस, सेकंड लास्ट मुकाबले में छह, फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चली है, बाकी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देंगे तो जीएल में इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। सागर कल्याण की लास्ट के दो मैचेज में फॉर्म लाजवाब रही है, हालांकि स्टार्टिंग के मैचेज में इतना अच्छा नहीं करवा पाए, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक्सपीरियंस प्लेयर है तो जरूर से अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हूँ। राहुल चोपड़ा लास्ट मुकाबले में एक बार फिर से फ्लॉप नजर आए, केवल छह रन बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में बाईस, लेकिन स्टार्टिंग के मैचेज में एक और ऐसा प्रदर्शन आपको कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं। राहुल चोपड़ा इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। दाऊद एजाज को ओनली जीएल ट्राई करके चला दोस्तों, इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहेगा, कभी ओपन करवाने के लिए आते, कभी बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहता है, फॉर्म भी इतनी अच्छी नहीं चल रही है तो ओनली आप जीएल ट्राई करके चल सकते हो। असन टंडन रिस्की रहेंगे स्टार्टिंग के दो मैचेज में, हालांकि थर्टी प्लस रन जरूर से करवा के दिए, लेकिन उसके बाद फॉर्म है वो काफी ज्यादा फ्लॉप चली है। ये जब जब ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए आते हैं उस कंडीशन में रन करवा के देते हैं, बाकी जब जब इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे रहता है तो बिल्कुल बुरी तरह से फ्लॉप होते हैं, तो ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हूँ। साकिब मंसाद फॉर्म अच्छी चली है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके चल सकते हो। सुल्तान अहमद लास्ट मुकाबले में विकेटलेस, सेकंड लास्ट मुकाबले में विकेटलेस और थर्ड लास्ट मुकाबले में विकेटलेस रहे। फॉर्म अच्छी नहीं चली है तो ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हो। तीन से चार ओवर की बॉलिंग आपको कंफर्म डाल के देंगे। मोहम्मद उजैर को जीएल ट्राई करके चलो, स्मॉल लीग में ड्रॉप करने का रिस्क ले सकती हो। बाकी दोस्तों स्मॉल लीग में भी आपके लिए रिस्की पिक रहने वाली है। नाजिर अजीज है, लास्ट मुकाबले में चार ओवर की bowling zero wicket, second last और थर्ड लास्ट मुकाबले में दो दो विकेट निकाल के दिए, कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट रहने वाले जरूर से ट्राई करके चल सकती हूँ। साहिब गुजरा की बात की जाए तो ये भी आपके लिए एक रिस्क की पिक रहेगी, फॉर्म इनकी भी इतनी अच्छी नहीं चली तो इन प्लेयरों को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। बाकी दोस्तों इस टीम की तरफ से बेंचेज में कोई भी अपडेट आएगी तो वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विक्की सेक्शन में एफ अहमद है, रिस्की रहेंगे, ओनली जीएल ट्राई करके चल सकती हो। आपको नंबर चार या नंबर पांच पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन इस सीजन इनकी फॉर्म है वो काफी ज्यादा फ्लॉप चल रही है। खालिद साहब आपको ओपन करवा के दे रहे हैं, फॉर्म अच्छी चल रही है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकती हो। राहुल चोपड़ा आपको नंबर पांच या नंबर छह पे बैटिंग करवाती हुई नजर आ जाएंगी। और इस सीजन का प्रदर्शन देखो तो एक ओरेज सा प्रदर्शन आपको हर मैच में कंटिन्यू करवा के दे रहे हैं, तो ओरेज पिक रहेगी। राहुल चोपड़ा को आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। बात की जाए दोस्तों बैटिंग ऑर्डर में अमजाद गुल है, रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हूँ। दाऊद एजाज की बात की जाए तो दोस्तों इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहेगा, कभी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए आती है, कभी इनका बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहता है, लेकिन इस सीजन इनकी फॉर्म है वो भी इतनी अच्छी नहीं चली, अभी तक सात मैचेज में एक मैच में पचास रन करवा के दिए, बाकी ऑलमोस्ट सभी मुकाबले बुरी तरह से फ्लॉप रहे। तो दाऊद एजाज को आप ओनली जीएल ट्राई करके चल सकते हो, स्मॉल लीग में ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। टंडोन ऑरेंज पिक रहेगी, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करके चला। सूर्य कल्याण की बात की जाए तो दोस्तों एक एक्सपीरियंस प्लेयर और लास्ट के दो मैचेस में फॉर्म भी अच्छी चली है तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से ट्राई करके चल सकती हो। या फिर दोस्तों सूर्य कल्याण की जगह पर आप अपनी टीम में टंडोन को भी ट्राई करके चल सकती हो, दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी इस मुकाबले में। उस्मान खान आपको ओपन करवा के दे रहे हैं, लास्ट मुकाबले में तेईस बनाए प्लस एक विकेट निकाल के दिया, सॉरी विकेट नहीं मिला, लेकिन दोस्तों उस्मान खान आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस आपको बॉलिंग दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर से कवर करके स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में उस्मान खान को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकती हो। यासिर कलीम इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे और लास्ट के दो से तीन मैचेस में इनकी फॉर्म भी अच्छी रही है तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल सकती हो। बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन में एक खान है, लास्ट मुकाबले में अवेलेबल नहीं थे, अगर अवेलेबल रहते हैं तो एक ओवरेज पिक रहेगी, आपको हर मैच में कंटिन्यू एक एक विकेट निकाल के दे रहे हैं, तीन से चार ओवर की बॉलिंग आपको करवाते हुए नजर आ जाएंगी। वजीद खान आपको ओपन करा के देंगे, प्लस आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, फॉर्म अच्छी चलिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। मोहम्मद अजमल की बात कीजिए तो दोस्तों एक ओवरेज पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में अगर आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो, अगर रिस्की लवर हो तो स्मॉल लीग में जरूर से ट्राई करके चला। मोहम्मद मसीब का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता है, लेकिन नंबर तीन या नंबर चार पे आपको कंफर्म बैटिंग करवा के देंगे, प्लस आपको कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, फॉर्म काफी लाजवाब चलिए, एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस इस मुकाबले में आपके लिए रहेगी।
ए मलिक की बात की जाए तो दोस्तों फॉर्म इस प्लेयर की भी काफी लाजवाब चली है। लास्ट के दोनों मैचेस में चार चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए दो दो विकेट निकाल के दे चुकी है। तो स्मॉल लीग में जरूर से कवर करके आप वीसी भी ट्राई करके चल सकती हो। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए नाजिर अजीज कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं, फॉर्म काफी लाजवाब चल रही है, तो सीधा सीधा अपनी टीम में कवर करके चल सकती हो। सुल्तान अहमद आपको दो से तीन ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे तो ओनली जीएल ट्राई करके चला। स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। हजरत को लास्ट के दोनों मैचेस में विकेट नहीं मिली है, लेकिन उससे पहले देखो तो तीन विकेट, दो विकेट और एक विकेट निकाल के आ चुके हैं। कंप्लीट आपको चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे और कभी भी गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकते हो, तो हजरत को जीएल में वीसी जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। मोहम्मद उजैर रिस्की पिक रहेगी। वहीं बात की जाए दोस्तों साकिब मनसाद की, तो इस प्लेयर की फॉर्म है वो काफी लाजवाब चलिए, कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, हर मैच में आपको कम से कम दो विकेट निकाल के दे रहे हैं, तो स्मॉल लीग में वीसी ट्राई करके चल सकते हो। जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। बात की जाए करनाल जाहिद की, तो लास्ट के दो मैचेस में फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है, लास्ट मैच में विकेटलेस, सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट, लेकिन उससे पहले एक मैच में पांच विकेट और एक मैच में चार विकेट भी निकाल के दे चुके हैं। करनाल जाहिद कभी भी आपको गुच्छों में विकेट निकाल के दे सकते हैं, तो जीएल के कॉम्बिनेशन में जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चला। हर्ष देसाई लास्ट के दो मैचों में कमबैक किया, एक विकेट लास्ट वाले मुकाबले में, उससे पहले दो तीन मैच छोड़ के उससे पहले इन्होंने एक मैच खेला था, उसमें भी इन्होंने एक विकेट निकाल के दिया। कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे हैं। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में चाहो तो दोस्तों आप अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीम रहेगी और दस मैचों में से आठ मैचों की ultra clean sweep team small league की आपको बिल्कुल फ्री हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवाई दी जाएगी। तो टेलीग्राम है वो इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों, तो टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो फिलहाल के लिए दोस्तों देखो तो मोहम्मद नदीम को कैप्टन वाइस कैप्टन वजीद खान को ट्राई करके चलाऊं, ये दोनों ही आपके लिए बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में। बाकी दोस्तों अगर रिस्की लवर हो तो यहाँ पर आप उस्मान को भी वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन है वो ट्राई करके चल सकती हो। और उससे भी ज्यादा अगर रिस्क लेके चलना चाहो तो दोस्तों यहाँ पे समाद को वाइस कैप्टन या फिर करनाल जाहिद को भी स्मॉल लीग में वीसी आप ट्राई करके चल सकते हो। ये थोड़ी सी रिस्की पिक आपके लिए इस मैच में रहेगी कैप्टन वाइस कैप्टन की, बाकी कभी भी गुच्छों में विकेट आपको निकाल के दे सकते हैं। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो भी फाइनल टीम रहेगी आफ्टर टॉस व लाइनअप के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी और डेमो टीम में आपको एक से दो चेंजेस भी देखने को मिल सकते हैं। तो फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस भी अच्छा लगा है तो वीडियो को like comment and share subscribe जरूर से कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।